हेलो फ्रेंड्स, स्वागत करते हैं आपका आपके अपने चैनल HOME TUITION चैनल पे। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि ASSAM RIFLES की जो भर्ती है, जो 2021 में 1200 प्लस पदों पर जो भर्ती है, इसके जो भर्ती प्रक्रिया है वो 1 दिसंबर से स्टार्ट हो रही है। जी हाँ दोस्तों, तो आप लोगों ने एडमिट कार्ड है वो अपने अपने डाउनलोड कर लिए होंगे, अपने अपने ट्रेड में एडमिट कार्ड है वो आपने देख भी लिए होंगे। तो दोस्तों, सबसे पहले तो आपको वेरी बेस्ट ऑफ लक, सभी को शुभकामनाएं, और उम्मीद करेंगे कि आप इस 1200 पदों में से एक वैकेंसी जो आपकी है वो डेफिनेटली हासिल करके ही घर पर लौट के आएंगे। ठीक है, तो बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको। अब बहुत सारे बच्चों का मेरे पास कमेंट आ रहा था कि सर जो ये RT-PCR report है, हमने तो ट्रेन की टिकट करवा रखी है, तो कैसे हम लेके जाएंगे, कैसे बनवानी पड़ेगी। तो ये सारी जानकारी जो RT-PCR संबंधी जो आपकी इन्फॉर्मेशन है वो मैं यहाँ पे देने वाला हूँ। तो वीडियो को ध्यान से और पूरा देखिए। दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, और किसी प्रकार की लेटेस्ट अपडेट को पाने के लिए आप हमें टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन कर लीजिए। अब बात कर लेते हैं RT-PCR की रिपोर्ट की। तो पहली बात तो यह है कि क्या RT-PCR report मतलब जरूरी है, क्या कंपलसरी है। तो देखिए दोस्तों, आपने दिल्ली पुलिस की भर्ती भी देखी होगी या आप नहीं देखी है, तो यहां पे मैं बताना चाहूंगा कि अगर आपके पास RT-PCR report है तो बहुत अच्छी बात है, कोई दिक्कत मतलब ऐसा नहीं कि आपको एंट्री नहीं मिलेगी वहां पे। मान लीजिए आपके पास RT-PCR report नहीं है तो इसका मतलब ये नहीं कि आपको एंट्री नहीं दी जाएगी, एंट्री आपको मिल जाएगी, लेकिन वहां पे दिक्कत का सामना करना पड़ेगा। इसलिए बेहतर यह है कि आप अपनी RT-PCR report लेकर ही जाएं वहां पे, ताकि आप सीधा दिखाएं उनको और आप एंट्री लेके जाएं। इस वजह से आप वहां पे दिक्कत का सामना ना करना पड़े कि आपके पास RT-PCR report नहीं है। ठीक है, पहली चीज ये। दूसरी चीज ये है कि आपके पास अगर मान लीजिए RT-PCR report नहीं है तो क्या होगा, तो वहां पे आपको रैंडमली चेक किया जाएगा, जैसे दिल्ली पुलिस में फिजिकल में हुआ था, आपका टेम्परेचर वहां पे मेजर किया जाएगा और आपको एंट्री वहां पे दे दी जाएगी। 2-3 फटकार आपको, मतलब डांट फटकार लगा के आपको भेज दिया जाएगा अंदर। ठीक है, दूसरा ऑप्शन वहां पे ये हो सकता है कि आपको वहीं पे चेकअप, आपको वहीं पर RT-PCR report के लिए अपना जो ब्लड टेस्ट है वो देने के लिए कहा जा सकता है, और वहीं से ऑन the spot आपकी RT-PCR report वहां पे दिलवाई जा सकती है। ऐसा आपको वहां पे देखने को मिल सकता है अगर आपके पास RT-PCR report नहीं है तो। ठीक है, अब बात करते हैं कि सर बहुत सारे बच्चे कर रहे थे, सर हमने ट्रेन की टिकट करवा रखी है तो RT-PCR report तो लेट आएगी, तो फिर हम कैसे लेके जाएंगे। ठीक है, तो मैं आपको बताना चाहूंगा, सबसे पहले एक और डाउट आ रहा था बच्चों का कि क्या सर गवर्नमेंट हॉस्पिटल से लेके जाएं या प्राइवेट से करवाएं, या हमारे डिस्ट्रिक्ट में करवाएं या कहीं भी करवा सकते हैं। तो RT-PCR की जो रिपोर्ट है आप कहीं से भी करवा सकते हैं, पहली चीज तो ये है। लेकिन बड़ी चीज ये कि गवर्नमेंट हॉस्पिटल में फ्री में हो जाती है, प्राइवेट से करवाएंगे तो 1500 का खर्चा आपका हो जाएगा। ठीक है, गवर्नमेंट से करवाइए, प्राइवेट से करवाइए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। अगर आपके पास पैसे हैं तो प्राइवेट से करवा लीजिए, प्राइवेट में रिपोर्ट जल्दी भी आ जाती है, ठीक है। सरकारी में क्या है कि आपको रिपोर्ट 36 घंटे के बाद मिलती है, तो उसमें थोड़ा सा आपको प्रॉब्लम हो सकती है। तो आपको करना क्या है, जैसे आप अपना ब्लड टेस्ट देंगे, चाहे आप गवर्नमेंट में दें या प्राइवेट में, प्राइवेट में तो ऑन the spot आपको रिपोर्ट कुछ ही घंटों में आपको मिल जाती है, उसमें 12 घंटे 24 घंटे का इंतजार नहीं करना पड़ता, उसमें जल्दी भी दे सकते हैं, ठीक है, आपके पैसे पे डिपेंड है वो। लेकिन सरकारी में क्या होगा कि आपका ब्लड टेस्ट लिया जाएगा और उसके बाद आपको कहा जाएगा कि 24 घंटे बाद या 36 घंटे बाद आपको बुलाया जाएगा कि अपने RT-PCR report लेके चले जाना। लेकिन मैं आपको बताना चाहूंगा आपको करना क्या है, क्योंकि अगर आप 36 घंटे का इंतजार किए तो आपकी ट्रेन छूट जाएगी, ठीक है दोस्तों। तो आपको करना क्या है कि जब ब्लड टेस्ट आप देते हैं तो वहां पे आपका नंबर लिखा जाता है, सीरियल नंबर। जो ब्लड टेस्ट आप देंगे तो ब्लड का नंबर होता है, मतलब एक प्रकार से रजिस्ट्रेशन नंबर ही होता है वो भी, वो आपको वहां पे मिलेगा और वो आप अपना नोट करके लेके चले जाएंगे, ठीक है। या फिर जिस भी अस्पताल में आप अपना ब्लड टेस्ट देंगे तो वहां पे आपको एक फाइल सी मिलेगी, छोटा सा कागज मिलेगा रसीद के तौर पर, उसमें आपका रजिस्ट्रेशन नंबर, किस नंबर से आपने ब्लड टेस्ट दिया है, मतलब आपका नंबर क्या है, वो आपको मिल जाएगा। तो उस नंबर के थ्रू आप आसाम में जहां भी दिफू में आप जब पहुंचेंगे तो वहां पे कोई भी इंटरनेट की दुकान रहेगी, तो वहां पे आप वो नंबर देख के अपनी RT-PCR report ऑनलाइन निकलवा सकते हैं, ठीक है। तो मैं ये कहना चाहता हूं सरल शब्दों में कि RT-PCR report को लेकर आपको टेंशन में आने की आवश्यकता नहीं है। आपके पास होना कंपलसरी है, दिया हुआ है कि मस्ट बी कैरी, लेकिन अगर नहीं है तो एंट्री आपको मिलेगी, ये आप लिख के लीजिए दोस्तों, ठीक है। लेकिन ये है कि आपको वहां पे थोड़ी दिक्कत का सामना, वहां पे कहेगा भाई अभी करवा लीजिए डॉक्टर से, क्योंकि आप ऐसा तो नहीं कि आसाम के विद्यार्थी हैं, तो ऑल इंडिया से विद्यार्थी वहां पे पहुंचेंगे, तो थोड़ा सा वहां पे भी केयर की जाती है। तो इसलिए RT-PCR report अपनी बनवा के लेके जाएं, नहीं है तो भी एंट्री मिल जाएगी, लेकिन वहां पे आपको कहा जा सकता है कि ऑन the spot आप चेकिंग करवाइए, रिपोर्ट लेके आए, तो फिर आपको भागदौड़ वहां पे ज्यादा करनी पड़ेगी, इसलिए अपनी बनवा के लेके जाइए, ब्लड टेस्ट देके चले जाइए। आपकी रिपोर्ट अगर आ जाती है तो बहुत अच्छी बात है, मतलब लेके चले जा सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है। नहीं, मान लीजिए ट्रेन से जा रहे हैं तो आप अपना नंबर लेके जाएं और उस नंबर के थ्रू आप नाम और नंबर से आप RT-PCR report आप आसाम में, बंगाल में, जहां भी आप रुकते हैं, गुवाहाटी आप पहुंचेंगे, ठीक है, तो गुवाहाटी भी निकलवा सकते हैं, ठीक है। तो कहीं से भी RT-PCR report आप निकलवा सकते हैं दोस्तों, ठीक है। तो यही आपको एक छोटी सी जानकारी देनी थी इस माध्यम से। बहुत सारे बच्चों के कमेंट मेरे पास लगातार आ रहे थे, तो इसलिए मैंने बच्चों से एडमिट कार्ड लिए, भाई क्या क्या इंस्ट्रक्शंस वहां पे दे रखी हैं। तो देखिए RT-PCR report तो जरूरी है, लेकिन मैंने तरीका बता दिया कि कैसे कैसे आप बनवा सकते हैं। आप प्राइवेट से वहां जाके भी बनवा सकते हैं, ठीक है। मान लीजिए आपने यहाँ पे ब्लड टेस्ट देने का मौका नहीं मिला या बीच में संडे गवर्नमेंट अस्पताल में छुट्टी हो जाती है, तो फिर आपके, और एक और चीज है, 2 बजे के बाद आपको RT-PCR report मिलती भी नहीं है, तो आपको 2 बजे से पहले पहुंचना होगा। तो बच्चों के सामने दिक्कत आ जाती है कि 2 बजे हम ट्रेन के लिए भागें या फिर RT-PCR report लेके भागें। तो आपको करना क्या है कि अपना नंबर लेके चले जाना है।
ठीक है, जिस सीरियल नंबर से ब्लड आपका जमा होगा वो सीरियल नंबर लेके चले जाइए, फिर कहीं से भी आप RT-PCR report निकाल सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है दोस्तों। ठीक है, तो उम्मीद करूंगा कि जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए इसी प्रकार की अपडेट को पाने के लिए। धन्यवाद।